हलो वरण इस सुमित कुमार and in this video I am going to discuss this question asked in the NBHM PhD exam and this type of questions or concept हो तो इसको हम लोग देखेंगे यहां से जितना भी हो पाएगा हम लोग concept सीखने का परियास करेंगे एक और दिखते हैं इस टाइब के वी आप प्रोच कर पाएंगे तो चलो बिना वेस्ट के question को पहले समझते हैं कि question क्या है और कैसे अप्रोच करना है तो पहला जो question आपको दिया गया है यह बहुत ही symbols है question है question है कि यह कोई आपको एक invertible पूरे n cross n matrices दे दी गया है जिसको GLNR बोला जाता है general linear group और H दे दिया गया है वो सारे matrices जिनका determinant positive है जिनका determinant positive है of course the real matter says तो आपको बोला गया है कि ठीक है यहां पर इसने भी दिया है कि यह normal subgroup है ठीक है I'll suggest कि आप इसको पहले proof कीजे कि normal है ठीक है and then they are asking ठीक है well it is normal then what is this quotient group can you tell me you have to identify the quotient group that's a question करेंगे actually क्या हुआ कि मैं लगभग एक मैने से बहुत सारे maths के वीडियो दिया नहीं को कि अभी result का session तो बहुत ही students ने बहुत मेहनत किया था उनका हर जगा selection भी हुआ था उसमें आप लोगा सिर्वाद भी बहुत था और अब बहुत सारे देरे स्टूडेंट्स लोग चाहिए वो जाए मोनेट हो गेट हो एक था रिक्वेस्ट कि सब्सक्राइब हो जाता है तो बहुत अच्छी बात होती तो उसी को ध्यान में रखके हमने यह दिया है ताकि आप लोग इसमें महसूस करें और इसे बहुत को सीख के जाए ठीक है तो कैसे इस को हम लोग अपरोच करेंगे जहां पर आप कोई गूरूप दे दिया गया है उसका एक सब गूरूप दिया गया और यहां फिन फैक्ट भी दिया गया कि नॉर्मल है तो यह कोशन्ट यह जो कोशन्ट कैसे होगा तो कैसे अपरोच करें क्या हमारा अपरोच होना चाहिए तो चलिए उसी पर हम लोग चर्चा करते हैं कैसे हम लोग चीज़ को अपरोच करेंगे सो सॉलूशन ए अल्वेस सब्सक्राइब रूच ठीक है क्या हमारा थॉर्ट होना चाहिए तो अंसर्ट इस कांड the problems ठीक है ओके तो पहला दो तीन चीजे में आपको रिकॉल करना चाहूंगा I hope you guys are family also कि अगर H कोई normal subgroup है ठीक है न तो quotient group आपको पताऊना चाहिए कि what does it mean by quotient group it's collection of left quotient or right quotients क्यों ऐसा इसलिए इसलिए इक्वर्टटन होता है कि पूरे group को study करना थोड़ा सा कभी बहुत हिए बहुत दीपर चाहूरत है जाता है उसको ब्रेक कर दिया जाता है चोटे-चोटे-चोटे फीस में उसमें सब्सक्राइब तो आपको नॉर्मल को यह पताऊना चाहिए and then how it makes group so you have to define the operations so a h b h is nothing but a b small a b and then h यहां पर यह कॉंसा operation है यह गुरूप अले का operation है और यह operation आप यहां पर डिफाइन कर रहो so a h b h defined as a b h first you have to check this is well defined and blah blah everything identity inverse and so forth you have to do that so this sometimes to इसलिए कभी-कभी आपको यह direct quotient group बोल देगा कि इसको identify करो मतलब आपको यह बताना है कि यह quotient group किसके साथ जो well known groups है आपके पास है ना बहुत सारे जो well known groups हो गए इंटीजिस हो गए रियल्स हो गए जड़िन्स हो गए किसके साथ यह आप डिख पा रहे हो कि इसके साथ आई सो मॉर्फिक है तो आपको यहां पर है तो पहली बात कि अगर कोई भी मैंट्रिक्स आप उठाते हो कहां से जे लैनार से तो यहां तो इसका दो बनेंगे कि यह तो इसका डेटमिनांट अपना पॉस्टिव होगा यह तो इसका डेटमिनांट निगेटिव होगा कोई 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 रियल मैंट्रिक्स है जिसका डेटमिनांट नॉन जीरो है तो यह तो पॉस्टिव होगा या निगेटिव होगा इसने पॉस्टिव अला पा चीज़ है तो उस भी हम लोग फ्रसर जोड डालेंगे तिसके बस सिंप्ली इस टाइब के चीज़े जब भी है जस्ट डिफाइन होमोमोर्फिज्म साई कहां से कहां जी लैनार से सेट विथ टूएलेमेंट्स पर भेज दो कौन-कौन सा जट टू पर कौन-कौन से जैसे ही आप उठाओ गया उसको भेज दो बाई साब जीरो अगर यह डिटर्मिनांट पॉस्टिव और वन अगर यह डिटर्मिनांट निगेटिव करेक्ट है क्यों क्यों क्योंकि अगर डि है तो यहां पर भी जैसे वन है सेट तुम अगर वन को मैं दो बार राइट करूंगा तो जीरो हो जाएगा क्योंकि टू इस जिरो इन जेट तू तो यूजिंग एट लॉजिक लॉजिक लाइक वेल डिफाइंट मैप इसको मैं देग और यह गूरूप उपरेशन जिस्ट दूँगा कि इसको चिक करो कि दिशिजर गूरूप होंफिजम साइज दिस इस अन ओन्टू गूरूप होंफिजम एट्स वेरीजी एक्सरसाइस जस्टू दू दाट है को इसमें रॉकेट साइंस नहीं अगर यह चीज आपको नहीं पता है तो फिसस्टाइल सजिस्ट की ह अगर होम और फिसम क्या होता इसको पढ़ो फिर अन्टू क्या है फिर इन दोनों को कलब कर के कैसे क्या चीज आती है उसको देख लो तिक रहना नहीं आता को पढ़ लेने में को बुरा बात रही है ठीक है और बहुत जीज जए नहीं आए तो आप मेल करो यहां पर देखत तो यह तब ही आएगा सब्सक्राइब पॉस्टिव होगा और यह सारे आपको कलेक्शन दे देगे है एक तरीका साथ आपने भी प्रूफ कर दिया कि करनल थो हमेंसा नॉमल से गुरूफ होता है था है आपको वहां दे दिया गया था है नॉमल है यहां साथ इस तरीके से भी सुबाए कर दीजे बाए fundamental theorem so by fundamental theorem of group algorithm your GLNR upon that cardinal of psi that isomorphic to its image जो इसका image आएगा and because this map is on 2 because you have a function जिसका determinant पॉस्टिव हैगा तो वो जीरो पे गया पॉस्टिव पॉस्टिव तो आई और ऐसा लिए जिसका determinant नेगेटिव भी हार है राइट तो रियल नंबर में है एन अट लीस्ट तू है तो पॉस्टिव नंबर नेगेटिव नंबर पॉस्तिव रियल नेगेटिव रियल तो से से भी आपको अपको गलत तो इसको थरद जिस्टिफाई करो गहिं मैं बोला मुचिंव कर ढूंत जबाूं जये पुद चाहिए सां so this is z2 right so thing is good so we have done this so hence this glnr upon this h this is isomorphic to z2 so this is the identification so collection of n by n invertible matrices quotient with determinant positive is isomorphic to z2 so that's identifications okay so ye ho gya okay now if i ask if i ask okay so yaha tuk yeh saareh clear thi liqin agar mein ek dusra question poochu hi agar mein h aap ko dhe dhu ki a such that a belongs to jlnr such that a is upper triangular toh yeh kya what you can say about this collection is it a subgroup is it a normal subgroup and if it is normal agar yeh normal hai toh what is the quotient group what is the quotient group that's the same question i'm asking here okay toh ispa work out karo isko bana ke mereko mail karo thik hai yeh joh question abhi meh na aap ko dhiya hai isko aap mail karo thik hai aar noble forum 05 par thik hai yahan peh mail karo aur joh regular batch se jude na chaathe hai live classes se woh bhi apna mail ke jee ga contact number likki then our team will contact you okay till then enjoy the subject and be happy okay chalo mahi yeh paste off karata hao thik hai chalo baai Surprise Shosh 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 झाल झाल